दोश्तों दिस इस सीमा वेलकम बेक टू मैं चैनल जैश्री राम जै महाकाल आज हम ब्लॉग शूट कर रहे हैं मंदिर जाने का क्योंकि भाईया हमें मंदिर ले जा रहा हैं जो महरमान जी का बहुत ही फेमस मंदिर है यहां पर एहमदाबाद में उसको यह डबोडा कहते हैं टैमपल टू हम बहाँ जा रहे हैं तो आप भी हमाए साथ चलिए लेट्स एंजॉइ देतस जर्नी एंड मैं शूट करती रहोंगी क्लिप्स बनाती रहोंगी बीच बीच में तो आप भी एंज़य कर सकते हैं हमारे साथ से ओकी तो मिलते हैं अब यहीं नेक्स च्लिप में जाम नीचे आ गए हैं पार्किंग में भाया जैसे कि आप देख सकते हैं गाड़ी निकाल रहे हैं अभी दूप बहुत है अभी साड़े पांच बज रहे हैं फिर भी दूप इतनी है जाते जाते आइधिंग कम हो जाएगी देखते हैं पर यही टाइम बैस्ट रहता है अभी ब्राइविंग कर रहे हैं अभी काफी लमबा रास्ता है लेकिन आल जैसे अधा गणता लगता गाड़ी से जाते हैं तो अभी पहुंच जाएंगे थोड़ी देर में दिखते हैं जाका जिएक इतन was बर्ट लाए बाती है झाल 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 सबसे खेंवाब झाल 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 और यहां पर गाउं के लोगों के लिए एक common hall भी बनाया गया है ताकि कोई भी function हो तो किजी को पार्टिक प्लोटिया अगेरा अरेंज करने की ज़रूरता हम पड़े, वो common hall में ही वो लोग अपना function अरेंज कर सकते हैं, तो बस हम पहुंच ही गया है, तो यहां पर facility ऐसे और सब मेंटीन किया गया है यहां पर है का यहां हम पहुंच चुके है आँ पार्किंग एरिया में यह पार्किंग एरिया आप देख सकते हैं किसी अच्छी फैसिलेटी प्रोवाड की गई है एक अलग सी वाइब आती है जब भगवान के रेंज में भगवान के एरिया में भगवान की रेंज में हम आते हैं तो और स्पेशल हनमान जी के लिए तो एक अलग ही वाइब रहती है वो अपनी पावर के लिए अपने महान कार्यों के लिए जाने जाते हैं तो उनके लिए एक अलग ही रिस्पेक्ट है दिल में आम आलसु देवती ओफ महादेवा बट यस हनमान जी भी मेरे फेवरेट है तो गाईस चलते हैं देख सकते हैं गाईस ऐसा कॉमन हाल बनाया हुआ है यहां पे तो कोई भी फंक्शन रहता है गाउं में मैरेज वगेदा रहते हैं एंगेजमेंट रहती है तो यहां पे ही व बहुत बड़ी स्पेस है और यहां का एंवारमेंट भी बहुत अच्छा है पाने पीने के लिए भी सारी साहूलेत यहां पर दी गई है यहां पर ऑल्मोस्ट किचन ने यह कवर किया जाता है यहां पर सब खाना पीना बनाया जब जाता है कि अगो आएज यह मेरी और भाया में फेवरेज्श प्लेस है जब भी अने फर्स टैम् गाडी चलना शुरूर किया ठा तो वो मुझे दर्शन कर आने के लिए यह यहां पर लेकिया थे तो जब भी मेरा और भीयका मन होता है हम गाड़ी लेते हैं और यहां पर आ जाते हैं आप यहां पर एक बर ज़रूर विजिट कीजिएगा यह बहुत ही पीसफुल प्लेस हैं हर मंदिर की जगह हर जहां जहां भी भगवान है सब जगह पीसफुल रहती है बट यह स्पेशली जाता सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपको अंदर की साइड दिखाऊंगी मंदिर के अंदर और यहां के जो गलिया है रास्ते हैं वहां पर भी ऐसे बहुत खुश्बू रहती है और यहां पर एक ऐसी मान्यता है श्रद्धा है कि कोई भी अपने विश्क रखते हैं कि मेरा ये सुखडी जो आटे से बनती है वो चड़ाई जाती है हनमान जी को स्पेशली तेल में गी में बनी हुई और उसकी स्मेल आइकस्प्लेइन वहाथ ही अमेजिंग रहती है बहुत ही अमेजिंग तो यह एक पॉइंट है यहां का जो फेमस है और यहां की जो सुखडी है आप तेज को करना एक बार जब भी आओ तभी ठाली रहती है यहां पर 25 रुपे की 75 रुपे की 50 रुपे की एकस्थाली रहती है वह में लेके बगवान जी को तरनी रहती है देखे गाईज यह है टैमपल टैमपल का रास्ता में आपको रिखा देती हूं आज मंगलवार है तो लेकि प्यूड तो रहेगी मंगलवर रशनिवार को यहां बहुत बीड रहती है यह लोकल मार्केट जैसा है यहां पर थोड़ा कि यह तेल इसलिए यहां पर है कि यह यह शद्दा है यहां पर कि सुखळी के साथ-ससार यहां पर तेल भी चड़ाया जाता है मुझे हर्मान जी की आपको देख सब जाप देखिए हर्मान जी को यहां पर प्रशाद लिया जाता है जो मैं आपको बताया है सुखडी का वह यहां से ब्रिंग करता है पुपन लेके फिर वहां जाया जाता है ऐसी मिठाई रहती है जो हनमान जी को चड़ाई जाती है आप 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 आप